Ms Word file को माइक्रोसॉफ्ट Word file को कंप्यूटर या laptop में whatsapp पर कैसे भेजें, सेंड करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर वर्ड खोल लें और कोई भी अपना डॉक्यूमेंट चुन लें। जैसे मेरा ये डॉक्यूमेंट है, अब मैं इसे किसी को भेजना चाहता हूँ तो ऊपर यहाँ पर फाइल पे मैं क्लिक करूँगा। ये रहा फाइल का ऑप्शन यहाँ पे ऊपर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सेव एज पे क्लिक करें, ये रहा। ब्राउज पे क्लिक करें। अब आपको यहाँ पर चुन लेना है इसे कहाँ सेव करना है, तो मैं इसे सेव कर देता हूँ एफ ड्राइव में, ठीक है। क्लिक किया मैंने ये एंड यहाँ पर सेव पे क्लिक कर दिया, तो ये सेव हो गया है, ठीक है। अब आप किसी भी ब्राउजर में जाएं, जैसे कि क्रोम ब्राउजर, और यहाँ पर सर्च करें WhatsApp वेब। इस तरीके से वेब डॉट WhatsApp ये वेबसाइट आप ओपन कर लें, WhatsApp वेब, ठीक है। तो आपको ये क्यूआर कोड दिख जाएगा। अब आपको अपने फ़ोन में आना है, फ़ोन में WhatsApp को खोल लेना है और यहाँ पर आपको थ्री डॉट में जाना है ऊपर और लिंक डिवाइस पे क्लिक करना है। लिंक का डिवाइस पे यहाँ पर क्लिक करें, पासवर्ड मांगेगा तो डालें एंड ये क्यूआर कोड स्कैन कर लें। तो ये क्यूआर कोड मैंने स्कैन कर लिया एंड मेरे फ़ोन का WhatsApp यहाँ पर दिख जाएगा। अब आपको किसी को भी भेज देना है, किसी भी नंबर पे भेज देना है, तो आपके फ़ोन के WhatsApp में आपका ये डॉक्यूमेंट आ जाएगा। तो मैं किसी को भी भेज देता हूँ यहाँ पर, जैसे मैं ये नंबर सेलेक्ट करता हूँ तो ये यहाँ पर ओपन हो गया है। अब आपको यहाँ पर नीचे प्लस पे क्लिक करना है, यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट पे सेलेक्ट करें। हमने देखिए एफ ड्राइव में रखा था, तो ये रहा हमारा Word डॉक्यूमेंट, इस पे क्लिक करना है एंड ओपन कर देना है। यहाँ पर ये आ गया है, सेंड कर दे। तो देखिए ये डॉक्यूमेंट यहाँ से सेंड हो रहा है एंड ये हमारे फ़ोन में भी यहाँ पर देखिए आ गया है। ये डॉक्यूमेंट आप यहाँ से इसे ओपन करें और ये ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये ओपन हो रहा है। अगर आपके फ़ोन में ओपन नहीं होगा तो ध्यान दें कि आप माइक्रोसॉफ्ट Word की ये एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके रखें, ठीक है, प्ले स्टोर से। ये यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट हमारा ओपन हो गया है।